आई रे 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 आई र पर बैट के लोटे योगिया दितनात जोगीरह सारा रारा जोगीरह सारा रारा बोल डोजरे चलायूं बाबाजी का धुआ धार कितने निपट गए इस बार होली में हाथ और हाथी वाले भाया दीदी बहन जी dod거든 टीन पर सिमट गए इस बार होली में नमस्कार आप देख रहे हैं नमन सत्य न्यूज और मैं हूँ आपके साथ राहूल शुकला सबसे पहले नमन सत्य न्यूज के दर्शकों को होली की धेर सारी शुपकाम नाए होली का त्योहार है और ऐसे में गुजिया संग है पकोड़े संग है लेकिन अगर कभी संग ना हो तो यह त्योहार बिल्कुल फीका पढ़ जाता है इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए नमन सत्य न्यूज कई कवियों के साथ इस मंच पर आया है और कवियों की चकल्लस लेकर जो लोगों की जिंदगी फीकी पढ़ चुकी है उनकी जिंदगियों में रंग भरने और साथ होली के स्त्योहारों में नंग भरने में के दिए हमारे साथ कुछ कवी मौजूद हैं और यह कवी देश के प्रतिस्ठित कवी हैं और ऐसे में सीधे चलते हैं यह हमारे साथ कवी हैं यह अब वाइट कुर्ते में जो बैठे हैं ये हमारे साथ हरी सिंग हैं हरी सिंग गोंडा के रहने वाले हैं कहा जाता है कि गोंडा नरेस हैं और इनकी कविता जो सुन लेता है वो बार बार इनको सुनना पसंद करता है इसके आगे चलते हैं हमारे साथ अरुन मित्तल हैं लेखक निकलती है और हर को इनको सुना चाता है तीसरा चहरा देखिए सुरेंद्र पाल हमारे साथ मौजूद है सुरेंद्र पाल किसान आंदोलन से बड़ा चहरा निकल कर निकले हैं पूरे किसान आंदोलन में इन्होंने ना सिर्फ सुर्ख्यावटोरी बल्कि किसानों को भी एंट करते हैं सरस्तों सभी पीड़ इस दर्सकों को ौली की बहुत-बहुत सुभकामनाए और Сवती बंधना से शुरू करते हैं में बड़ी को परणाम करते हुए जोती से जग करो करो तम धरा का हरो मेरी मां सार दे ज्यान की जोति से जग को रोसन करो तम धरा का हरो मेरी मां सार दे हम भी नए सील हो जग को अपना करें ए सबर आज मुझे को दो मां सार दे ज्यान की जोति से जग को रोसन करें सक्ति साली बने बैभो साली बने हर बैसं से सदा मुक्त ही हम रहें पत सुगम हो मेरा जो है काटों भरा भारती मां की जय हो सदा ही कहें गर एहंकार का बीजिपन पे कभी एक पल में ही माता उसे मार दो ज्यान की जोति से जग को रोसन करें तम धरा काहरो मेरी मा सार दे तम धरा काहरो मेरी मा सार दे के बहुत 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 दनर्डवार शार्दे की बंधना के बाद हम हमारे साथ अरून मित्तल हैं जो को लेकर कर जंता के बारे में क्या कुछ इनके पास है जनता को एंटिटेन करने के लिए सर जनता के लिए क्या कुछ मैसिज देना चाहते हैं अपनी कविताओं के जरीए क्योंकि आपकी कविताएं जनता को बहुत भाती हैं क्या कहेंगे सबसे पहले तो नमन सत्य न्यूज के सभी दर्शकों को मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुब कामना है मस्ती का त्योहार है तो मस्ती की बात करते हैं कविता के माध्यम से के मस्ती में मचा के धूम प्रेमियों को चूम चूम चारों और घूम घूम रंग बरसाईए ऐसी हो तरंग तन मन में भरे उमंग होशक हो पतंग सम जूम जूम जाईए तो आज सारे संग पीए भंग नाच अंग आज सारे संग पीए भंग नाच अंग अंग वो ऐसा मदमस्त रंग ढंग से जमाईए होली का मिलन है ये वैर सारे भूल कर फाग का अनूठा राग साथ मी लगाईए तो नजरों के आर पर खूब बरसाओ प्यार रूठों का हो मनुहर सब को मनाईए हो विचार नेक दिल मिल बन जाएं एक प्रीत की सितार पर प्यार गीत गाईए तो हो श्रिंगार मोसम का खुशबू के जरनों से सब को ही दोड कर दिल से लगाईए धरा पे हो ऐसा रंग देव भी तरस उठें प्रेम का खजान सार प्रेम से लुटाईए बहुत शांदार बहुत शांदार प्रेम का खजान सार प्रेम से लुटाईए यानि कि यह वही त्योहर है जो इस दिन दुश्मनों को भी कहा जाता है कि दुश्मन दोस्त बन जाते हैं वेरहाल आगे बढ़ते हैं सुरेंदरपाल हमारे साथ मौजूद हैं बताया हमने कि जैसे की बड़ा चहरा है ऐसे में अब यूपी चुनाव पांच राज्यों के चुनाव भले ही समाप्त हो चुके हैं लेकिन अब नगर निकम चुनाव दूर नहीं है ऐसे में राजनेति को लेकर होली से जुड़े हुई क्या कुछ तैयारियां हैं सुरेंदरपाल से जानते हैं सर नगर निकम चुनाव भी बहुत नजदीक है और पांच राज्यों के चुनाव का परिणाम आ चुका है होली में इन नेताओं को क्या कहना चाहेंगे क्या है आपके पास सबसे पहले मैं आपके दर्सकों को सबको नमस्कार करना चाहता हूं और जो अभी जो चुनाब बीते हैं हार जीत होती है हारने वाले आगे की तैयारी करें हारने वाले कभी हारते नहीं है तैयारी करते रहते और जीतने वाले अप जनता के काम में ध्यान दें जनता की भलाई के काम करें और इसी के साथ तो रंगों का तहार होली आ चुका है और एउसी होली के प्लक्ष में ने कभीता लिखता रहा था हूं अर गोपियां संग गोकुल में होली खेल रहे कनाई रे आई रे आई रे आई रे अर होली आई रे अर योगी योगी करती ये जनता योगी जी नहीं सुनते हैं राम राज ये लाके रहेंगे बढ़ने के रादे लगते हैं योगी योगी करती ये जनता योगी जी नहीं सुनते हैं और खेत खेत में साण खड़े हैं खड़ी फसल को खाते हैं हमको ना कोई रोकने वाला आपस में ये चरचा करते हैं योगी योगी करती ये जनता योगी जी नहीं सुनते हैं राम राज ये लाके रहेंगे बड़े नेक रादे लगते हैं बड़ी तिकडम बाजी करके यूपी में सरकार बनाई है किसान हो या बिपक्चिनेता किसान हो या बिपक्चिनेता सब डरे डरे से लगते हैं और योगी योगी करती ये जनता योगी जी नहीं सुनते हैं सुरेंद्र पाल किसान अंदोलन से जुड़े हुए थे और ऐसे में होली के इस अफसर पर होली के इस पावन पर पर हमारे साथ मौजूद हैं और इनों ने बताया कि योगी योगी जनता कर रही है हुली के त्युहार में लेकिन योगी जी सुन नहीं रहे हमारे साथ हरी शिंग मौजूद हैं लेकिन इनका बिजेपी समर्थत थे किया सकता है और ऐसे में क्या कहेंगे सार्य योगी जो सुनते नहीं है बुलडोजर को लेकर तवाश थायाया है होली कत्य वहार हो और जोगीरा ना हो ये सही नहीं लगता तो मैं जोगीरा आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ जोगेरा सरा जोगीरा सरा रा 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 सैकिल हाथ ही चला नहीं ना कुछ कर पाया हात साइकिल हाथी चला नहीं ना कुछ कर पाया हात बुल्डोजर पिर बैट के लोटे योगी आदितनात जोगीरा सरारारा जोगीरा सरारारा ओट सपोर्ट मिला बाबा को जनता ने बढ़ाया मान योगी बाबा फिर से बन गए यूपी के परधान अपना सत्यानास कई से किया जाता है इन पंतियों में देखिए खुद के हाथों कर डाला खुद अपना सत्यानास सिर पर रख कर हाथ रो रहे हैं स्वामी पर साथ कांगरेस वाली दीदी का चला नहीं कुछ जोर लड़की हूँ मैं लड़ सकती हूँ खुब मचाया सोर जोगीरा सर रा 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 दीदी रोओं माया रोओं रो रहे एक लेस कुड़ता फाड के राहु रहे पर करें कलेस जोगीरा सर रा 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 बैठ के रला कुल फी खाएं बोलें उल्टी बात बहु और बहु मत से बंचित कांगरेस इवराज जोगीरा सर रा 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 अखलेस जैंत की जोडी ने खुब लगाया जोर लेकिन कुछ ना कर पाये खुब मचाये सोर जोगीरा सर रा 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 प्ले गंचे वाले चच्चा मन ही मन पस्ता हैं खुद को डूबे खुद तो डूबे बीच भवर में सपा को दियो डुबाए जोगीरा सरारारा जोगीरा सरारारा और जीत भाजपा की ही होगी मन में था विश्वास जीत भाजपा की ही होगी मन में था विश्वास लेकिन योगी जी ने याकर बना दिया इतिहास जोगीरा स और आम आदमी की आंधी में सिमट गया पंजाब कांग्रेस यठारा रह गई हुई बान बे आप जोगीरा सरा रा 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 चन्नी बादल और कैप्टन हार गए नौजोत लड़े कांग्रेसी आपस में जम कर किये कल्यस जोगीरा सरा रा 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 मणिपूर जीता गोवा जीता जीता उतरा खंड यूपी में बाबाजी का चण़ गया भगवा रंग यूपी की जनता ने उनको बता दिया आवकात जोगीरा सरारा जोगीरा सरारा रारा हारे कौन कौन पुसकर हारे रावत हारे जीता उतरा खंड पुसकर हारे रावत हारे जीता उतरा खंड इस होली में फिर से उड़ रहा वहां पे भगवा रंग जोगीरा सरारा रारा और एक बदनाम सायर जिसने कहा था अगर योगी जी जीतेंगे तो मैं यूपी छोड़ दूँगा आईए उनके सान में कुछ पंतिया पढ़ते हैं इक सायर बदनाम मनवर बोले बिगडे बोल जल्दी यूपी छोड़ के जाओ वादा हो रहा फेल जोगी रस रर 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 एक मिसाहिल ऐसी चुटी गिरी पाक में जाए डर गए सारे पाकिस्तानी बहुत गये घब रहे जोगी रस राजनीत सिच्छा में घुस गई लोग रह लोग न आये बाज मुद्दा सिच्छा का नहीं रहा अब मुद्दा बना हिजाब जोगीरा सरा रारा रारा तेजू के पापा को फिर से हो गई देखो जेल बैट जेल में लेल या दो भेज रहे इमेल जोगीरा सरा रारा जोगीरा सरा रारा जोगीरा सरा रारा बहुत शांदार जोगीरा सरा रारा और ऐसे में पांच राज्यों के जो चुनाव थे और जो परिणाम थे वो बिलकुल उलट थे क्योंकि किसी नहीं नहीं सोचा था कि परिणाम इस हिसाब से आएंगे और ऐसे में अरुन मित्तल हमें क्या कुछ सुनाने जा रहे हैं सीधा चलते हैं होली के इस जो रंग है किस तरीके से अपनी कवी से इस होली के त्योहरों में रंग बिखेरने को तयार है आए सुनते हैं पांच राजियों के लिए कर क्या सुनिये कि बुल डोजर चलायूं बाबा जी का धुआधार कितने निपट गए इस बार होली में कमल कहीं जाड़ों ने किया कमाल कहीं पे कमल कहीं जाड़ों ने किया कमाल सूरमाल लटक गए इस बार होली में बगवंत मानने लगाया रंग भावियों को सिद्धुचनी पिट गए इस बार होली में और देखिए पंजाब में क्या हुआ के बड़े बड़े दिगजों को चारों खाने चितकिया केजरी ने याद फिर दिली की दिल आई है जनता ने ऐसा इती हास रच डाला देखो आमों आदमी की फिर सरकार आई है ऐसा मिला जना देश कोंगरेस भूली रेस बीजे पी हो या काली सब की धुलाई है रिन और टाइड को भूल जाओगे रे भईया जाडू की सफाई है यह जाडू की सफाई है बहुत शांदार बहुत शांदार जिस तरीके से देखिए कि कैसे होली में जो नेता है उन्होंने किस तरीके से अपना कारनामा दिखाया है और ऐसे में क्या इन नेताओं पर जनता विश्वास करती है उसको लेकर सुरेंदर पाल ने कुस तयार किया है आई ये सुनते हैं कि होली के इस पावन पर पर होली के इस त्योहर पर जो लोगों की जिंदगी में रंग भी खेरने का काम करती है ऐसे में सुरेंदर पाल ने क्या कुछ तैयार किया है नेताओं को लेकर क्या कुछ तैयार है चारों नेताओं के बारे में अगर अलग अलग कि बात की जाए तो होली के त्योहर पर इनको किस तरीके देखते हैं क्या कहेंगे जंता को क्या कहना चाहिए सबी पार्टियों ने अपने तरीके से तैयारी की थी हैरानी तो तब होती कि बहुत से नेता पार्टी अपनी मूल पार्टीयों को छोड़कर दूसरी दौलों में उनकी जिसकता जो धुलाई हुई है इस होली में उसको लेकर मुझे चना अपसोच है कि साद उन्होंने भी नहीं सोचा होगा मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था उसी को मैंने ध्यान में रखके कबता लिखी है अर दल बदलूनेताओं की होली भैया मेरी समझ नहीं आई कोई चड़कर गिर गया हाती से किसी का कमल गया मुर्जाई कोई चड़कर गिर गया हाती से किसी का कमल गया मुर्जाई दल बदलूनेताओं की होली मेरी समझ नहीं आई किसी की साइकिल हो गई पंचर किसी के हाती की तूटी कलाई कोई चड़कर गिर गया हाती से किसी का कमल गया मुर्जाई कोई कहीं से जीत गया कोई कहीं से जीत गया जनता को बहकाने में कोई पार्टी पीछे नहीं है जनता को बहकाने में बोट की भातिर सबने देखो बादों की जड़ी लगाई दल बदलू नेताओं की होली मेरी समझ नहीं आई और जीतने वाले होली खेलें जीतने वाले होली खेलें दल बदलू नेताओं की होली मुझे समझ नहीं आई नेता जी के और नेता जी तो घर में सो में और नेता जी तो घर में सो में उनकी बोले जूट लुगाई दल बदलू नेताओं की होली मेरी समझ नहीं आई प्रौान जब चुनाओं खतम हो गए तो अपने घर के कामों में, अपने बच्चों को समझाने में थोड़ी से मशक्कत की अपनी पत्नी को समझाने में मशक्कत की तो मैंने दो चंद तीन चंद लिखे हैं किसी ने कहा कि अब योगा वोगा शुरू करते हैं तो दो तीन छंद मैंने लिखे हैं कि नेताओं ने चुनाओं के बाद क्या क्या किया और उन पे वो किस तरह से उल्टा पड़ा तो नेता जी अपने बेटे को समझा रहे हैं अब बेटा भी नेता का बेटा है समझें कि नेता जी ने बेटे को बुलाया पास में बिठाया बोले आज राज की में बात ये बताऊंगा शादी तो है बरबादी मत करवाना बेटे तुझ को किसी तरह में शादी से बचाऊंगा तो बेटा मुस्कुराया बोला ठीक फरमाया डैड बेटा मुस्कुराया बोला ठीक फरमाया डैड मोका मिल गया तो मैं भी फरज ये निभाऊंगा शादी मत करवाना तुम कभी जिन्दगी में मैं भी अपने बच्चों को यही समझाऊंगा शादी मत एक और छंद है कि नेता जी अब पत्नी को समझा रहे है पत्नी को समझा रहे हैं कि उनको जीवन बीमा कराना चाहिए तो शाद ये है कि जीवन का किसिक्षण कोई भी भरोसा नहीं जोखी में ना आप यूँ अकेले ही उठाईए सबसे सही है राह फैला एक खड़ी है बह बीमा कमपनी को इस जाल में फसाईए सबसे सही है राह फैला एक खड़ी है बह बीमा कमपनी को इस जाल में फसाईए तो नेता पत्नी से बोले फाइदे का सोदा है ये प्रिये आप भी जीवन बीमा करवाईए पत्नी बोली आपने करवा रखा है जनाब उससे कोई फाइदा हुआ हो तो बताईए क्या बताएं आपको जिस तरीके से लगता है कि ये तीनों कभी नेताओं की त्योहार पर ना सिर्फ रंगों का उत्सब मनाने के लिए नेताओं की दुलाई करने आए और ऐसे में हरी सिंग के पास पहुच गए क्या कुछ नहीं है क्या कुछ अगला है सर क्या कुछ त्योहार को लेकर क्या अगला है क्या सुना रहे आए ये यूपी का चुनाओ परणाम में दो लाइनों में आपको सुनाता हूं उपर योगी का मकान नीचे साइकिल की दुकान हाए हाए रे आए हाए रे आए हाए रे आए हाए रे उपर योगी का मकान नीचे साइकिल की दुकान पीछे कांगरेस के दबतर में बस दो ही कुड़े दान हाए हाए रे आए हाए रे आए हाए रे लहर लहर चली एई सन से क की लिया होई गई पेंचर बिगड़ गई हो लिया लहर wydaje लहर चली है संसे की लिया होई गई 500 बिगड़ गई Ci만 बोले बोले रे स्यापाई इबियम बेईमान हाई हाई रे आई हाई रे आई हाई रे ये तो यूपी का चुनाव पढ़ाम हुआ आए एक पैरोडी से आपको जोड़ता हूँ कि योगी योगी के नारे योगी मोदी के नारे लगा रहे थे सारे गोरकपुर वाले बाबा के हो गई वारे नारे सारे योगी के बीरोधियों में प्यार हो गया उसके बाद भी आपो जी सन बेकार हो गया अखले जी क्या बोले पापा पापा अब हम से फई चले जाएंगे पापा बोले हाँ बेटा अब योगी फिर आएंगे यूपी के कुर्सी पर इनका फिर अब राज़ा हो गया यूपी के कुर्सी फर इनका अधिकार हो गया उसके बाद भी आपो जी सन बेकार हो गया और एक नेता जी हमारे ये कहे थे कि इंटर करके जब आप बारहुई में जाओगे तो आपको लेटाप मिलेगा इसी बातों से पूरी यूपी में रार हो गया उसके बाद भी आपो जी सन बेकार हो गया बेकार हो गया जैसा कि आपने सुना कि इंटर के बाद बार्वी में जो छातर जाएगा और उसको लेफ्ट आप दिया जाएगा उसके बाद भी इस बयान के बाद भी यूपी में भगवा लह राया और योगी की सरकार आ गई बैरहाल सरकार बनने के बाद मोदी जी ने कहा जो ग्रहमंत्री जी है उन्होंने कहा कि वो होली मनाएंगे और जो कारिकरता है वो होली मनाएंगे ऐसे में पूरा देश ना सिर्फ बीजेपी बलकि पूरा देश होली मना रहा है किस तरीके से लोग होली मनाएंगे और क्या कुछ मैं कुछ चंद सुना रहा था कि नेता जी ने पहले बेटे को समझाया फिर पत्नी को समझाया जब दोनों नहीं समझे तो नेता जी ने का कुछ योगासन योगासन सिखा जाए तो मेरे पास आए तो मैंने फिर उनको योगासन समझाया सुनिये कवी ने कहा कि योगा सन है अलग मेरा सुबह सुबह चार घंटे आप भी लगाईए कि बुद्धितिवर हो जाएगी नाचने लगेगा मन सीख लीजिये ना विर्थ समय गमाईए नेता जी ने कहा कवी राज बतलाओ योग कवी बोला यहां के मुर्गा बन जाईए एक चंद में और पढ़ता हूँ कि एक नेता जी हार गए चुनाओ तो उन्होंने फिर क्या बिजनस शुरू किया उसके बारे में कि एक अखवार वाले सर्वे कर रहे थे वहां नेता जी ने कहा मैं भी अखवार लेता हूँ हरी भूमी के सरी हो जागरन या भी कोई कोई भी तो नाम ले लो सब का सच्चा करेता हूँ पत्रकार ने कहा इतनों को कैसे पढ़ते हैं नेता बोला ये भी बात साफ कर देता हूं पढ़ने का तो कोई सवाल ही नहीं है साहब मैं कबाड़ी हूं पुराने तोल कर लेता हूं बहुत कुब बहुत कुब अब नेता की स्थिति जिस तरीके चुनावारे हैं वो कबाड़े तक आप पहुची ऐसे में सुरेंद्र जी के पास क्या कुछ है कुछ नया मैं जब से मैं राजनीती के बारे में जानकारी जानने सुरू करी है तब से मुझे यह लगता कि राजनीती में सारे नेता एक ही जैसे और सब के आपस में रिष्टे हैं राजनीती में सारे नेता एक ही जैसे लगते हैं बिजली पानी स्वाच सिक्छा जनता को कुछ नहीं मिलता है पांच साल तक जनता को ये जूटे वादों से बहकाते हैं राजनिती में सारे नेता एक ही जैसे लगते हैं चाचताओ भाई बतीजा आपस में सब के रिस्ते हैं सादा जीबन जीने वाले बी आई पी हो जाते हैं सादा जीबन जीने वाले बी आई पी हो जाते हैं महंगी गाडी इन के नीचे होटल में ये मोजी उडाते हैं राजनिती में सारे नेता एक ही जैसे लगते हैं काम न करते जनता के ये मार के लात भगाते हैं काम न करते जनता के ये मार के लात भगाते हैं और पी कर सारे मस्ती करते ये जाम से जाम लडाते हैं राजनीती में सारे नेता एक ही जैसे लगते हैं का एक मारे नेताओं को एसा दोया कि उनकी और इस तरीके की होगी उपदेश का भी मर्म होना चाहिए तो मैं समझता हूँ कि मैं इस देश की मिट्टी को प्रणाम करते हुए कुछ छंद पढ़ू आप सभी आपके चैनल के शोताओं के लिए तो मेरा इन छंदों का शीर्शक है माटी मेरे देश की मात्रिभू की रक्षा करें मौत से कभी न डरें ऐसे देती है चरित्र माटी मेरे देश की शोर्य की भी जननी है शान्ती की भी अग्रदूत शोर्य की भिजननी है शांती की भी अग्रदूत सच मुच है विचित्र माटी मेरे देश की मासमान ममता की छाव देती है सभी को बाटती असीम प्यार माटी मेरे देश की आप इतिहास उठा कर देख लिजिए कितने लोगों को आश्र दिया मेरे देश भारत ने क्रूर पापी देश द्रोहियों के बाजु बढ़ रहे सहर ही अत्याचार माटी मेरे देश की मैरे देश की तो अपनों की गदारी से हुई बेबसी में सुनो योगों योगों से शिकार माटी मेरे देश की शूर वीरो आगे आओ दुख धरा का मिटाओ शूर वीरो आगे आओ दुख धरा का मिटाओ आज करती पुकार माटी मेरे देश की आज करती पुकार माटी मेरे देश की तो अरुन मित्तल ने सुनाया कि आज की जो माटी है वो पुकार रही है मेरे देश को में लोगे हुआ कि आजे वह हमारे साथ हरीस सिंग मौझू है उनके पास क्या कुछ नया है क्या कुछ सुनाने जा रहे हैं आई सुनते सर नया अब साफ नहीं मिटे की बात की तो मिटे पे दो को सउनाना चाहता हूं है कि हमारे देश की में तो नहीं यही पर राम जन में हैं, यही घनस्याम जन में हैं, यही गौतम वनानक ने हमें जीना सिखाया है, यही कबिरा यही तुलसी यही रस्खान जन में हैं, हमारे देश की मिटी की भी अनुपम कहानी है, कहीं बुढ़ा कहीं बच्चा कहीं अलहड जवानी है, हमारे देश की मिटी में खुसबू है पसीने की, यहां गंगा के पानी की भी तो अपनी रवानी है, यहां मिटी में सेवा सादगी सतकार है अब तक, सरलतावा सहजता का मिट ब्योहार है अब तक, बड़ी पावन है मेरे खेतवा खलिहान की माटी, बुजुर्गों के लिए आदर है उसतकार है अब तक, बहुत बहुत बंदन अभिनंदन इस मिटी का, पवित्रमाटी का, भारत की भूमी का धन्यवाद। तो जैसा कि आपने हमारे कवियों को सुना, कवियों का कहना है कि वो देश जिस तरीके से जहां रंगों की होली खेल दी जाती है, लोगों की फीकी पड़ी जिंदगी में रंग भी खेर कर उनकी जिंदगी को रंग भरा किया जाता है, मैं समझता हूँ कि होली का जो त्योहार है, इसका एक बहुत बड़ा संदेश है, कि इसमें कोई छोटा बड़ा नहीं है, कोई उचा नीचा नहीं है, सारे भेद भाव और जो भी फालतु की हम भहस करते हैं, बेशक वो राजनितिक हो या वो गैर राजनितिक हो या सामाजिक हो, मैं समझता हूँ सभी को गले मिलना चाहिए और सभी को इस देश के समाज के निर्मान के लिए कार करना चाहिए, होली का त्योहार हमें यही सिखाता है, धन्यवादा. अरुनितल निने कहा कि हुली का त्योहार है और लोगों को गले मिलने चाहिए जो दुशμέन है उनको वी दोस्थ बन जाना चाहिए पाल क्या कुछ कहते हैं जनता को सीधय आखरी सम्भोधन उनका क्या है आईसो तरजनता को क्या मैसी देंगे लेकिर राजनिती में मदभेश हो सकते हैं, मनभेश नहीं होने चाहिए आप देश में पिरदेश में जो सरकार चल ली हैं उनका सहयोग करें देश की तरक्की में योगदान के लिए हमेशा कार्य करते रहें और ये देश हम सब का है और रंगों का तिहार हो ली आपके सामने कल है और अप सब अपने मन भेशा को मत भेशा को बुला के गले से मिलें रंग एक दूसरे को रंग लगाएं खाए पिएं एंजोई करें जिंदगी को और इसी के साथ जो हमारे देस के बीरों ने जो हमें आजाधी दिलाई उन्ही के लिए मैंने दो लाइने लिखी है प्यार करेंगे मात्र भूम इसे प्यार करेंगे हम भूके प्यासे रह लेंगे आज़ादी के बीरों तुम्हें नहीं भूलेंगे जय होली कामाई की नमन सत्य न्यूज भी जैसे कि हमारे कभियों ने कहा कि देश की जनता को उन्होंने अपनी धेड़ सारी शुपकामनाय दी हैं ऐसे में नमन सत्य न्यूज भी देश के तमाम दर्शकों से देश की तमाम जनता से अपील करता है और ये निवेदर हैं कि इस पावन पर पर जो दुश्मनी हैं उसको भूला कर आखिरकार मित्रता में बदल दें और जो रंगों का त्योहार है उसमें अपनी जिंदगी में ज हुए न पर नमानों हो लिए धन्यवाद आई रे आई रे आइड़े आ क्याश्य रह ये आरे हो लिया है जुगी रस है रहा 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 साइकिल हाथी चला नहीं ना कुछ कर पाया हाथ साइकिल हाथी चला नहीं ना कुछ कर पाया हाथ बुल डोजर पर बैट के लोटे योगी या दितना जोगीरा सरा रा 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 जोगीरा सरा रा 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 बुल डोजर चला यूं बाबा जी का धुआधार कितने निपट गए इस बार होली में हाथ और हाथी व भाले भाईया दीदी बेहने जी तीन पे सिमट गए इस बाहर हो ली में